हलो दोस्तों, अगर आपके सरीर में एनिमिया यानि खून की कमी हैं, जिसकी वज़े से सरीर में कमजोरी रहती है, धकान रहती है, चक्कर आते हैं, किसी भी काम करने का मन नहीं करता है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि एक स्वास्त आदमी के सरीर में कित वो चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेराई गंदवा दें, ताकि कोई भी हेल्थ की वीडियो आपसे मिसना हो पाएं, दोस्तों, अगर आपके सरीर में किसी भी वज़े से खून की कमी हैं, चाहे वो प्रिगनेंसी की वज़े से हो, या एक्सिडेंट की वज़े से हो, किस ये अनार सबसे अच्छा उपाय है, अनार में कैलसियम, सोडियम, मैंगनेशियम, पोटेशियम, ताबा, लोहा, विटामिन से भरपूर होता है, अनार खाने से सरीर में खून की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है, नमबर दो सेव, अगर आप रोज एक सेव खाते हैं, तो पूरा किया जा सकता है, सेव के सेवन से हेमविलोगिन को बढ़ाया जा सकता है, नमबर तीन, चुकंदर, खून की कमी को दूर करने के लिए, चुकंदर काफी फायदेमन सावित हो सकता है, रोजाना चुकंदर के सेवन से, सरीर में खून की मात्रा को नॉर्मल रेंज तक शरीर में खोन की कमी को पूरा करने के लिए अंगूर भी काफी फायदेमन सावित हो सकता है। अंगूर में विटामिन, पॉटेशियम, कैलसियम, आयरन होता है जो सरीर में खोन की कमी को दूर कर सकता है। नमबर पाँच, गाजर, फलों के अलाबा सबजी भी सरीर में खोन को बढ़ाने में मद कर सकती है। सबजीयों में अच्छी सेहत के लिए गाजर काफी फायदेमन रहती है। साथ ही गाजर के सेवन से खोन की कमी को भी दूर किया जा सकता है। दोस्तों बात करें शरीर में नॉर्मल बिलड कितना होना चाहिए तो मेल में 12-16 गराम पर डेसी लीटर और फीमेल में 11-15 गराम पर डेसी लीटर होना जरूरी है। अगर इस ते कम हैं तो आपको एनिम्या की प्रवलम है। दोस्तों इस वीडियों बस इतना ही उम्मीद कर यह वीडियो आपको पसंद आई होगी यह वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक सेव और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें